गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा एपिसोड नंबर टू ऑसिलेशंस का। ये एपिसोड हमारा टैब पर होगा, नेक्स्ट एपिसोड फिर से बोर्ड पर होगा, कुछ चीज़ें और अच्छे से समझाने के लिए। देखो यहाँ पर मुझे कुछ न्यूमेरिकल लेना है और कुछ चीज़ें आपको दिखानी है उसके लिए। तो कल हमने पढ़ा था कि पीरियोडिक मोशन क्या होता है है ना, पीरियोडिक एंड ऑसिलेटरी मोशन, ये हमने कल पढ़ा था। अब देखो हमने कुछ चीज़ों में फ़र्क तो समझा था, उसी के ऊपर कुछ क्वेश्चन आते हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, देखो तो क्वेश्चन में दिया है कि which of the following example represents periodic motion. पहला है option, a swimmer completing one return trip from one bank of a river to the other and back. तो अगर हम देखते हैं कि पहला वाला मोशन कौन सा है, तो मैं उसके बारे में लिखूंगा कि वो नॉन पीरियोडिक मोशन है। तो इसको लिख सकते हैं अपन not periodic. क्यों ऐसा? Because हमने देखा था कि अगर वो पीरियोडिक मोशन हो तो उस स्विमर को एक जगह से दूसरे बैंक पर जाना चाहिए, वहाँ से फिर इधर आना चाहिए, फिर इधर से उधर जाना चाहिए, फिर उधर से इधर आना चाहिए। इस तरह उसको बार बार मोशन करना चाहिए एक फिक्स्ड टाइम पीरियड के साथ, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ दिया हुआ नहीं है, क्योंकि उन्होंने यहाँ पर लिखा है कि वो सिर्फ जाता है एक बैंक से दूसरे पर और वापस आ जाता है। मतलब एक बार जाना है राइट टू लेफ्ट और बाद में वापस आ जाना है लेफ्ट टू राइट, बस ख़त्म, ठीक है। इसीलिए सेकेंड है, a freely suspended bar magnet displaced from N S direction and released. यानी क्या किया आपने, एक ऐसा बार मैग्नेट होता है, देखो एक ये धागा होता है बंधा हुआ और यहाँ पर एक बार मैग्नेट होता है ऐसे, मान लो कि ये बार मैग्नेट है, ठीक है, इस तरह का होगा। और इस बार मैग्नेट को क्या किया आपने, आपने इसको रिलीज़ किया, ठीक है, ऐसे लटका हुआ है ये, और ये इसका एक एन पोल है और एक एस पोल है, ठीक है, ऐसे लटका हुआ है। अब आपने क्या किया, उसको ऐसे घुमाया होगा और छोड़ दिया, ठीक है, ऐसे घुमाकर आपने छोड़ दिया। जब आप उसको ऐसे घुमाकर छोड़ देते हो तो वो क्या करता है, वो ऑसिलेशंस परफॉर्म करता है, ठीक है। अब फ्रीली सस्पेंडेड, क्योंकि फ्रीली सस्पेंडेड था, bar magnet displace from N S position, क्योंकि ये एन एस पोजीशन में कैसा रहता है मालूम है, अगर आप देखेंगे तो हम अगर ये मानते हैं ये डायरेक्शन हो गया, ये नॉर्थ, ठीक है ना, और ये साउथ हो गया, और ये आपके पास में ईस्ट है, ये वेस्ट है अगर, तो हमारा जो बार मैग्नेट होता है ना, अगर हम उसको ऊपर से देखेंगे तो वो इस तरह रेस्ट में आता है, ये उसका इक्विलिब्रियम पोजीशन होता है। ऊपर की तरफ वो एन दिखाता है और नीचे की तरफ वो एस दिखाता है, ठीक है ना, ऐसे है। और जैसे आप इसको डिस्प्लेस करते हो, किसी भी एक तरफ आपने डिस्प्लेस किया तो वो समझ लो ऐसा डिस्प्लेस हो गया, ठीक है, ऐसे डिस्प्लेस अगर वो हुआ है तो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से क्या होता है, क्योंकि वो ये एन पोल है ना, ये इधर एन उसका अट्रैक्टेड हो रहा है ना नॉर्थ की तरफ, हमारे अर्थ के नॉर्थ की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है उसका ये पोल, तो वो अपने आप को ऐसा लाने की कोशिश करता है। फिर अगर वो इधर चला जाए, फिर अगर वो इधर चला जाए तो फिर क्या करता है, वो यहाँ चला जाए तो फिर वापस अपने आप को लाने की कोशिश करता है, मतलब ये उसका ऑसिलेशन चलता है। तो इसको हम बोलते हैं कि वो पीरियोडिक मोशन परफॉर्म करता है, ऑसिलेशन परफॉर्म करता है, तो सेकेंड is periodic, ठीक है, सेकंड पीरियोडिक। थर्ड है a hydrogen molecule rotating about its centre of mass, ठीक है, एक हाइड्रोजन मॉलिक्यूल है वो सेंटर ऑफ मास के अराउंड में जो है तो रोटेट कर रहा है, तो ये वाला भी मोशन पीरियोडिक होता है, ये वाला मोशन पीरियोडिक हो गया हाइड्रोजन मॉलिक्यूल का rotating about its centre of mass, क्योंकि वो रोटेट कर रहा है ना सेंटर ऑफ मास से, तो उसका हाइड्रोजन मॉलिक्यूल का सेंटर ऑफ मास ऐसा, ये एक हाइड्रोजन मॉलिक्यूल है समझो, ये एक हाइड्रोजन मॉलिक्यूल है और ये उसका सेंटर ऑफ मास है अगर, तो वो इधर से इधर जाता है, फिर ऐसे आता है, फिर ऐसे जाता है, फिर ऐसे आता है, ठीक है, वो इस तरह से रोटेट करता है। ओके फाइन, समझ में आ रही बात आपको यहाँ तक? अच्छा, और लास्ट केस है अपना, नहीं सेकंड लास्ट केस है, an arrow release from a bow. जब एरो रिलीज हुआ है बो से तो ये क्या होगा, not periodic होगा, क्योंकि वो तो निकला और चला गया ना, वापस थोड़ी आने वाला है, not periodic. और last case fifth, Halley's comet. Halley's comet जो है ये एक्चुअली एक पीरियोडिक मोशन है, ऑसिलेशन तो नहीं है लेकिन पीरियोडिक मोशन है। मतलब क्या होता है मालूम है, हेलिस कॉमेट जो होता है ना, ये एवरी सेवेंटी सिक्स ईयर्स बाद वो दिखता है, ठीक है, एवरी सेवेंटी सिक्स ईयर बाद वो हमको विजिबल होता है अर्थ से, तो हम उसको बोल सकते हैं कि वो एक ऐसे रेवोल्यूशन में है जो हर सेवेंटी सिक्स ईयर्स के बाद वो हमको दिखाई देता है, यानी कि वो पीरियोडिक मोशन है, वो गोल घूम कर आता है। अब वो जिगजैग थोड़ी घूम कर आता होगा, वो गोल घूम कर आता है और वो सेवेंटी सिक्स ईयर्स बाद हमको दिखाई देता है, तो इसको बोलेंगे हम यहाँ पर periodic motion. The next question is, it's also from NCERT. Which of the following examples represents nearly simple harmonic motion and which represent the periodic but not SHM? अच्छा, अभी तो प्रॉब्लम ये हो गई कि अपने को एसएचएम समझना पड़ेगा इस प्रॉब्लम के लिए, है ना, एसएचएम समझना पड़ेगा। एसएचएम किसको बोलते हैं, तो चलो ठीक है फिर एसएचएम पढ़कर आते हैं, फिर इसको समझते हैं। तो देखो हम क्या करते हैं यहाँ पर, ऑसिलेशंस के दो टाइप कर लेते हैं, ऑसिलेशंस के दो टाइप कर लेते हैं। इसका पहला टाइप हो जाएगा अपने पास यहाँ पर और ये दूसरा टाइप हो जाएगा, ठीक है, ऐसा ले लेते हैं। ये जनरली दो टाइप हम ले लेते हैं, इसे जनरल दो टाइप लेते हैं और इसके अंदर में हम बोल देंगे इसको ऑसिलेशंस में भी specific S H M, simple harmonic motion. मैंने कल आपको सिंपल हार्मोनिक मोशन के बारे में ये तो बताया था कि ऐसा मोशन जिसके अंदर रिस्टोरिंग फोर्स जो है वो इस इक्वेशन को फॉलो करता है, है ना, पावर वन होता है उसका, तो वो सिंपल हार्मोनिक मोशन होता है। तो सिंपल हार्मोनिक मोशन के अंदर एस एच एम के अंदर में हमारे पास में दो होते हैं, एक होता है लीनियर एस एच एम ठीक है, और एक होता है एंगुलर एसएचएम। तो हम अभी लीनियर एसएचएम पे फोकस करते हैं पहले, ठीक है, लीनियर एसएचएम पर फोकस करते हैं कि what is linear SHM. तो देखो ज़रा क्या होगी डेफिनेशन लीनियर एसएचएम की। नंबर वन, तो देखिए स्टूडेंट एसएचएम क्या होता है, ठीक है, SHM simple harmonic motion, an oscillatory motion of a particle in which a restoring force is always proportion to the displace proportional to the displacement from the mean position. कल हमने डायग्राम आपको बताया था ना निकाल कर, हमने डायग्राम एक निकाला था यहाँ पर ऐसे, वो अपने, अ, स्प्रिंग ब्लॉक वाले सिस्टम का, है ना, स्प्रिंग ब्लॉक वाले सिस्टम का, और हमने देखा था कि आप क्या करते हो, ये मीन पोजीशन होता है, है ना, ये मीन पोजीशन होता है अगर, तो मीन से आप जितने दूर लेकर जाओगे ऑब्जेक्ट को, ये ऑब्जेक्ट है आपका अगर, उसको आप जितने दूर लेकर जाओगे उसके ऊपर उतना ही एक फोर्स एक्ट करता है, और वो फोर्स हमेशा प्रोपोर्शनल टू एक्स होता है। Force is always proportional to x but negative. ये नेगेटिव इसलिए होता है क्योंकि वो फोर्स जो है वो ऑपोजिट टू डिस्प्लेसमेंट होता है। डिस्प्लेसमेंट अगर पॉजिटिव है तो फोर्स पीछे की तरफ लगेगा, ठीक है, इस तरह होगा। और अगर डिस्प्लेसमेंट इधर नेगेटिव लग रहा है तो फोर्स आपका पॉजिटिव लगेगा और ये फोर्स होगा इस तरह से। तो इसको एसएचएम बोलते हैं। सिंपल हार्मोनिक मोशन उसको बोला जाता है जिस ऑसिलेटरी मोशन के अंदर एक फोर्स हमेशा डिस्प्लेसमेंट के प्रोपोर्शनल में रहे और वो रिस्टोरिंग फोर्स रहे, यानी कि वो ऑब्जेक्ट को वापस लाने की कोशिश करे, ऑब्जेक्ट कहीं भी चला जाए उसको वापस लाने की कोशिश करो, इसको एसएचएम बोलते हैं, ठीक है। और एसएचएम में फिर हमारा पहला जो पॉइंट है वो है लीनियर एसएचएम। देखो ज़रा, linear SHM, a simple harmonic motion, ये जो हमने पढ़ा अभी, एक स्ट्रेट लाइन में अगर हो तो इसको लीनियर एसएचएम बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि हमने अभी क्या देखा था ऑसिलेटरी मोशन, यानी कि एसएचएम के दो अलग-अलग टाइप्स, लीनियर और एंगुलर। तो लीनियर कौन सा होता है जो स्ट्रेट लाइन पर होता है, और एंगुलर कौन सा होता है, एंगुलर वो होता है जो एंगुलर डायरेक्शन में होता है, एंगुलर वे में या कर्व्ड पाथ पर होता है। जैसे इसका एग्जाम्पल अगर मैं लिखूं तो मुझे लिखना पड़ेगा लीनियर एसएचएम के स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम, है ना। एग्जाम्पल के लिए ऐसा लिख सकता हूँ मैं, स्प्रिंग ब्लॉक जो हमने कल बनाया था बोर्ड पर, स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम। और एंगुलर एसएचएम के लिए मैं लिख सकता हूँ पेंडुलम, ठीक है, सिंपल पेंडुलम या कॉम्प्लेक्स पेंडुलम जो होते हैं वो इस तरह का मोशन करते हैं, ठीक है, एंगुलर एसएचएम करते हैं। तो हम वो भी देखेंगे, वो डिटेल में देखेंगे। तो अभी पहले सिंपल हार्मोनिक मोशन पर थोड़ा फोकस करते हैं कि एसएचएम के अंदर में एक तो ये चीज़ हमको पता चली कि एसएचएम के अंदर एक फोर्स होता है, और अब लीनियर एसएचएम जो है इसकी कुछ कंडीशन होती है, यानी कि एसएचएम की कंडीशन होती है। किसी भी ऑब्जेक्ट का मोशन अगर एसएचएम है उसकी कंडीशन क्या होती है, देखो ज़रा, कंडीशंस फॉर एसएचएम। देखो नंबर वन, पहली कंडीशन होगी एसएचएम परफॉर्म करने के लिए कि अब कंडीशंस फॉर एसएचएम में पहली कंडीशन हम ऐसी बना रहे हैं कि restoring force is always proportional to, देखो दो कंडीशन तो हमारे एसएचएम के लिए है जो दोनों पे चलते हैं, एंगुलर एसएचएम और लीनियर एसएचएम दोनों पर। Restoring force is always proportional to displacement होना चाहिए, है ना, यानी कि force is proportional to x, ये कंडीशन होनी चाहिए। और दूसरा है कि acceleration is always directed towards the fix point, यानी कि मीन पोजीशन। एक्सेलरेशन बोलो या फोर्स बोलो, बात तो एक ही है। तो acceleration is directly proportional to x, बात वही है, लेकिन ये माइनस क्या बता रहा है, ये नेगेटिव बताता है कि ये always directed towards the fixed position है, एक मीन पोजीशन की तरफ फिक्स्ड है, ये ये मीन पोजीशन की तरफ है। अब अगर आप इसको लीनियर में लेके जाते हो तो लीनियर एसएचएम के अंदर क्या हो जाएगा, वो स्ट्रेट लाइन पर होना चाहिए, है ना, वो स्ट्रेट लाइन पर होना चाहिए, उसको बोलते हैं लीनियर एसएचएम। तो हम बोलेंगे लीनियर एसएचएम के लिए एक और कंडीशन आ जाती है फिर कि लीनियर एसएचएम के लिए कंडीशन ये होती है कि should be on, should be on straight line, एक स्ट्रेट लाइन पे होना चाहिए, ठीक है, ये हो जाएगा केस। देखो क्या होता है रिस्टोरिंग फोर्स, इंपॉर्टेंट डेफिनेशन से कुछ ये भी पढ़ेंगे हम, तो हमको ऑसिलेशन के बारे में और चीज़ें पता चलेगी। रिस्टोरिंग फोर्स है the force which brings the particle towards the mean position, इसको फिर रिस्टोरिंग फोर्स बोलते हैं। It is always directed opposite to the displacement, ठीक है, ये हो गया अपना रिस्टोरिंग फोर्स। और ये इंटरमोलिकुलर फोर्स है, मैंने पहले बताया था आपको, ठीक है। देखो next is amplitude. Amplitude is the maximum value of displacement from the mean position, ठीक है। मीन पोजीशन से सबसे ज़्यादा जो दूरी होती है किसी भी एक तरफ, मीन पोजीशन के किसी एक तरफ की जो सबसे ज़्यादा दूरी होती है उसको एम्पलीट्यूड बोलते हैं। तो आप अगर देख सकते हो कि दो एक्सट्रीम पोजीशन है आपके, है ना, अगर दो एक्सट्रीम पोजीशन के डिस्टेंस को आपने मेजर किया और उसको डिवाइड बाय टू किया तो वो आपको एम्पलीट्यूड देता है। क्या देता है? एम्पलीट्यूड। तो amplitude is the distance between two extreme divide by two. कैसे, चलो इसको ड्रॉ करके देखते हैं। देखो हमारे तीन लोकेशन होते हैं, एक तो मीन पोजीशन होती है पार्टिकल की, जहाँ पार्टिकल है, ओके, और उसके बाद में ये दो लोकेशन होते हैं, एक पॉजिटिव एक्सट्रीम होती है और एक नेगेटिव एक्सट्रीम होती है। मतलब क्या होता है, हमारा पार्टिकल सबसे पहले जो है इस पोजीशन से निकलता है, मान लो ऐसे निकला यहाँ से, ठीक है, ये मीन पोजीशन है, यहाँ से निकला, तो वो क्या करता है, पॉजिटिव एक्सट्रीम तक जाता है। तो वो पॉजिटिव एक्सट्रीम तक जब जा रहा है तो हम इसको मार्क करते हैं और ये बोलते हैं इसका ये है पाथ वन, ठीक है, ये फर्स्ट पाथ है उसका, यहाँ तक पहुँचता है। और पॉजिटिव एक्सट्रीम पर पहुंचकर वो यू टर्न लेता है और वापस आता है वो मीन पोजीशन की तरफ, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका सेकंड पाथ, तो ये हो जाएगा पाथ नंबर टू, वो यहाँ तक मीन पोजीशन तक आया, बट वो मीन पर रुकता नहीं है, और वो मीन पर नहीं रुकता है तो वो आगे चला जाता है, समझ लो, ठीक है।
वो आगे चला गया और वो कुछ इस तरह से आगे जाएगा और फिर वो इस एक्सट्रीम पर जाकर फिर पलट कर आएगा और यहाँ पे आकर रुकेगा। तो ये डायरेक्शन में वो देखो यहाँ जा रहा था, ठीक है, ये होता है उसका पाथ नंबर थ्री और यहाँ पे वो वापस आ रहा था, this is called path number four. और ये चारों पाथ जो है ये सारा पूरा मोशन मिलाकर वन ऑसिलेशन बोला जाता है। इसको क्या बोलते हैं? One oscillation. वन ऑसिलेशन का मीनिंग क्या हुआ फिर? वन ऑसिलेशन मतलब पार्टिकल जो है मीन से निकलकर पॉजिटिव पर एक्सट्रीम पर जाए, पॉजिटिव एक्सट्रीम से मीन पर वापस आए, मीन एक्सट्रीम से मीन से नेगेटिव एक्सट्रीम पर जाए और नेगेटिव एक्सट्रीम से वापस मीन पर आए। This is called one complete oscillation, ठीक है, इसको वन कंप्लीट ऑसिलेशन बोलते हैं। और आप यहाँ देखो कि ये जो डिस्टेंस आपको दिखाई दे रहा है, this distance is called amplitude A, ठीक है, इसको बोलते हैं एम्पलीट्यूड। तो ये पॉजिटिव एक्सट्रीम है, ये नेगेटिव एक्सट्रीम है, इन दोनों का डिस्टेंस निकालो, इन दोनों के डिस्टेंस को पाथ लेंथ बोला जाता है। क्या बोलते हैं उसको? Path length. तो हम बोल रहे हैं ये दोनों का डिस्टेंस निकालो, उसको दो से डिवाइड करो, क्योंकि एम्पलीट्यूड दोनों तरफ सेम होता है। It is not possible कि एम्पलीट्यूड एक तरफ तो ए हो और दूसरी तरफ जो है तो टू ए हो जाए या ए से कम हो जाए। It is not possible at all, किसी भी तरह से पॉसिबल ही नहीं है। अगर मोशन ऑसिलेशन वाला है तो इधर भी एम्पलीट्यूड, इधर भी एम्पलीट्यूड होता ही है, ठीक है। और ये जो लेंथ आपको दिखाई दे रही है ना, ये जो लेंथ आपको दिखाई दे रही है इसको बोलते हैं पाथ लेंथ। इसको क्या बोलते हैं? पाथ लेंथ बोलते हैं इसको। यहाँ से यहाँ तक के ये है हमारा ऑसिलेशन का पाथ लेंथ, इसको पाथ लेंथ ऑफ ऑसिलेशन बोला जाता है। तो पाथ लेंथ का फॉर्मूला क्या होगा फिर? Path length is equals to two A, ठीक है, टू ए एम्पलीट्यूड का डबल होता है, वो ये एम्पलीट्यूड है और ये इसका डबल वैल्यू हो जाता है, ठीक है। ये मीन पोजीशन है, ये एक्सट्रीम पोजीशन है। एक्सट्रीम पोजीशन पर डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम है ए के बराबर, और इधर में देखेंगे तो एक्सेल ये कितना है, डिस्प्लेसमेंट इज माइनस ए, समझे बात को। इस जगह पे डिस्प्लेसमेंट माइनस ए है, इस जगह पे डिस्प्लेसमेंट प्लस ए है, बस इतने फ़र्क आपको समझ में आना चाहिए। देखो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट डेफिनेशन होता है टाइम पीरियड का। The time required to complete one oscillation is the time period, ठीक है। तो टाइम पीरियड किसको बोलते हैं? Time required to complete one oscillation, one complete oscillation. मतलब वन कंप्लीट ऑसिलेशन बोले तो इसमें देख लो, मीन से निकलकर एक्सट्रीम पर जाना, एक्सट्रीम से निकलकर फिर मीन पर आना, मीन से निकलकर नेगेटिव एक्सट्रीम पर जाना और नेगेटिव एक्सट्रीम से फिर वापस मीन पर आना। This is called one complete oscillation. या फिर ये ऑसिलेशन को आप ऐसे भी करवा सकते हो। कैसे करवा सकते हो आप इसको? आप बोलेंगे कि ये ऑसिलेशन ऐसा भी तो हो सकता है, एक एक्सट्रीम से निकले दूसरे एक्सट्रीम तक गए, फिर वहाँ से पलट कर पहले एक्सट्रीम पर वापस, ठीक है, इसको बोला जाता है। ये वाला पाथ अगर आप ऐसे जाते हो और ऐसे आ जाते हो, इसको भी ऑसिलेशन ही बोला जाता है, एक कंप्लीट ऑसिलेशन बोला जाता है, ठीक है, समझे बात को। तो इसको भी एक कंप्लीट ऑसिलेशन बोला जाता है, एक्सट्रीम टू एक्सट्रीम जाना और वापस आना, ठीक है, उसको बोलते हैं एक कंप्लीट ऑसिलेशन। और हम उसका डेफिनेशन ये भी बना सकते हैं, time for which क्या किया हमने? The time for which the particle repeats, after which the particle repeats its motion is called the time period. यानी कि हर तीन सेकंड बाद अगर वो अपना मोशन रिपीट करता है पार्टिकल तो उसको तीन सेकंड को टाइम पीरियड बोला जाता है। और टाइम पीरियड की जो डेफिनेशन हम लिखते हैं तो उसके हिसाब से उसका एक फॉर्मूला आता है और वो होता है capital T is equals to, denote करते हैं उसको कैपिटल टी से और उसका फॉर्मूला लिखा जाता है टू पाई बाय ओमेगा, ठीक है, ऐसा लिखा जाता है। और एक और फॉर्मूला लिखा जाता है T is equals to one upon, one upon N, N यहाँ पे एन और ओमेगा क्या है देख लो, तो ओमेगा जो है ये है एंगुलर फ्रीक्वेंसी, जो हमने सर्कुलर मोशन में पढ़ा था ना, वो है वो एंगुलर फ्रीक्वेंसी, ठीक है, ऐसे हो जाएगा। और एन कौन है, तो हम देखेंगे एन इज़ द फ्रीक्वेंसी, ये general frequency of S H M है, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन, ऑसिलेशन की फ्रीक्वेंसी को बोला जाता है, ठीक है। तो इस तरह से हम ये दोनों की फ्रीक्वेंसीज देखते हैं, यानी कि फ्रीक्वेंसी का रेसिप्रोकल हुआ time, T is reciprocal of one upon N, यानी कि रेसिप्रोकल ऑफ फ्रीक्वेंसी दिया आपने अगर, तो फ्रीक्वेंसी की जो डेफिनेशन बनेगी फिर वो कैसी बनेगी, देखो नेक्स्ट is frequency. Frequency का मतलब होता है कि number of oscillations in one second, number of oscillations in one second is called the frequency. एक सेकंड में कितने ऑसिलेशन हो पाए तो वो डिपेंड करता है, एन की वैल्यू डिपेंड करती है वन अपॉन टी पर, ठीक है, यानी कि इसकी यूनिट क्या हो जाएगी फिर, यूनिट होगी हर्ट्ज या साइकिल पर सेकंड, ठीक है, हर्ट्ज हो जाएगी यूनिट। अब ये वाले पॉइंट को देखो कि फ्रीक्वेंसी अपने को समझी यहाँ तक कि फ्रीक्वेंसी मतलब एक सेकंड में कितने, ठीक है ना, एक सेकंड में कितने ऑसिलेशन, और पहला टाइम पीरियड था यानी कि एक ऑसिलेशन को कितना टाइम, ये है फ़र्क दोनों में। फिर एक देखो एक बहुत ही सिंपल डेरिवेशन, डेफिनेशन आती है, ऑसिलेशंस और वाइब्रेशन। ऑसिलेशन किसको बोलेंगे, वाइब्रेशन किसको बोलेंगे? बेसिकली दोनों भी ऑसिलेशन और वाइब्रेशन दोनों भी एक ही मोशन का नाम है, ठीक है। Generally both are same, both are same, but generally oscillations, oscillations with low frequency, low frequency and high amplitude, high amplitude referred as, referred as the oscillations, ठीक है, ऑसिलेशंस बोला जाता है। And With high frequency यानी ऑसिलेटरी मोशन या high frequency and low amplitude या small amplitude small amplitude are termed as vibrations ठीक है वाइब्रेशंस मतलब कैसे होगा? आ, समझ लो आ, एक एग्जांपल ऐसा बना लेते हैं। A boy in a swing ये क्या है? झूला झूल रहा है एक बच्चा तो ये एग्जांपल है ऑसिलेशन का। इसको ऑसिलेशंस बोलते हैं वाइब्रेशन नहीं बोलते हैं ऑसिलेशंस बोलते हैं, ठीक है? और a needle in motion of a needle in sewing machine ठीक है? तो सीविंग मशीन के अंदर में मोशन ऑफ़ द नीडल क्या होता है? उसको बोलते हैं वाइब्रेटरी मोशन या और क्लियर करते हैं। इसको भी अगर मैं ऑसिलेशन के टर्म्स में बोल दिया, क्योंकि इसकी स्पीड इतनी ज़्यादा नहीं होती है है ना? इसकी स्पीड इतनी ज़्यादा नहीं होती है, यानी कि नीडल की स्पीड थोड़ी सी कम है। अगर नीडल की स्पीड हम बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं, तब उसको वाइब्रेशन बोला जाएगा। तो हम फिर क्या करते हैं, इसको और परफेक्ट एग्जांपल बनाते हैं एक। देखो इस तरह का motion of a hammer of a bell इसके वाइब्रेशन बहुत ही छोटे एम्पलीट्यूड के होते हैं और बहुत ही ज़्यादा, ये भी ऑसिलेशन ही मोशन है, लेकिन इसको वाइब्रेशन बोला जाता है क्योंकि ये बहुत फास्ट होता है, ठीक है? स्पीड बहुत ज़्यादा होती है नंबर ऑफ़ ऑसिलेशन बहुत ज़्यादा होता है फ्रीक्वेंसी बहुत ज़्यादा होती है उसको, ठीक है? तो इनको टर्म दिया जाता है कि वाइब्रेशन और ऑसिलेशन ठीक है ना? तो ये फ्रीक्वेंसी हमने लिखा। फ्रीक्वेंसी का जो यूनिट होता है तो ऐसा लिख लेंगे कि फ्रीक्वेंसी का यूनिट तो हर्ट्ज़ हो जाएगा, आपको ये पता होगा। तो जो वन साइकिल पर सेकंड होता है समझो, उसको यूनिट ऑफ़ फ्रीक्वेंसी हर्ट्ज़ बोला जाता है, ठीक है? हम उसको हर्ट्ज़ में ही नोट करेंगे हर बार और उसका सिंबल हम हर्ट्ज़ ऐसे लिखने वाले हैं, ठीक है? इसके आगे और भी डेफिनेशन होते हैं, जैसे कि phase of S H M लेकिन फेज़ के लिए मुझे आपको और कुछ चीज़ें समझानी पड़ेगी, इसलिए फेज़ नहीं लेते हैं। अभी वो क्वेश्चन ले लेते हैं हमारा। एस एच एम की कंडीशन तो हमको समझ में आ गई ना तो अभी एस एच एम की कंडीशन के बाद में हम वो वाला प्रॉब्लम हमारा ले सकते हैं। नंबर वन है the motion of earth about its axis earth का जो मोशन है अबाउट इट्स एक्सिस क्या ये एस एच एम है? तो हम बोलेंगे it is periodic motion it is periodic motion ठीक है, पहला वाला but not S H M periodic motion but not S H M S H M के लिए तो उसको टू एंड फ्रो करना चाहिए था ना, लेकिन टू एंड फ्रो नहीं है, वो सर्कुलर मोशन है इसीलिए, ठीक है। सेकंड है motion of an oscillating mercury column in a U tube तो देखो वो यूट्यूब इस शेप का होता है, ठीक है, ऐसे। और इसमें क्या होता है, इधर मर्क्यूरी कॉलम होता है, ये पूरा मर्क्यूरी फिलअप होता है यहाँ पर, ठीक है। ये मैं आपको डिटेल में बाद में बताऊंगा, इसका फॉर्मूले के साथ हम देखेंगे इसको। और यहाँ पर इतना होता है मर्क्यूरी कॉलम। अगर आपने क्या किया, ये क्योंकि इनिशियली ये पहले सेम हाइट पर हुआ करते हैं, और अगर आपने इसको इतना कॉम्प्रेस कर दिया नीचे तो ये इधर ऊपर जाता है, ठीक है ना, ये इधर ऊपर जाएगा। आपने इसको नीचे कॉम्प्रेस किया तो उसके बाद आपने इसको छोड़ दिया तो क्या होता है, ये इक्विलिब्रियम में आने के लिए क्या करता है, ये नीचे की तरफ फोर्स लगाता है इसे, और नीचे की तरफ फोर्स लगाकर ये नीचे आता है और ये मर्क्यूरी आपका इधर ऊपर जाता है। तो आप देखेंगे कि इस तरह का मोशन चलता रहता है, कभी ये ऊपर कभी ये ऊपर, तो इस तरह का मोशन जो है ये चलता ही रहता है। इसको बोलते हैं oscillation of a mercury in a, U shape tube, ठीक है। तो यू शेप ट्यूब के अंदर में ऐसा कुछ होता है। तो ये एस एच एम तो होता है, बिल्कुल एस एच एम है, it is S H M, it is S H M, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है कि motion of a ball bearing inside a smooth curved ball, ऐसा कोई तो भी कर्व बॉल होगा, बॉल होगा, और उस बॉल के अंदर में जो है आप देखेंगे कि, अ, release from a point slightly above the lowest point, ये लोएस्ट पॉइंट से थोड़ा सा ऊपर जाकर, यानी कि हमने क्या कर दिया, थोड़ा सा ऊपर जाकर, अगर ये लोएस्ट पॉइंट है इससे थोड़ा ऊपर जाकर अगर मैंने बॉल बेरिंग के अंदर बॉल बेरिंग को छोड़ दिया, मतलब ये इसके अंदर इस वेसल के अंदर, तो क्या होता है, बॉल बेरिंग ऐसे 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 वाइब्रेट करती है। इसको क्या बोलते हैं, ऑसिलेशन बोलेंगे। बेटर टर्म क्या है, ऑसिलेशन, तो इसको ऑसिलेशन बोलते हैं। तो यहाँ तक जाती है बॉल बेरिंग, फिर इधर आती है, फिर इधर आती है, फिर इधर जाती है। उसके बाद में बोला गया है लास्ट is कि general vibration of a polyatomic molecule about its equilibrium position. तो हमारा थर्ड वाला भी क्या निकला, थर्ड वाला भी एस एच एम निकला है ना, थर्ड वाला एस एच एम था। लेकिन फोर्थ वाला क्या है, तो फोर्थ वाला दिया हमारे को जनरल, है ना, general vibration of a polyatomic molecule about its equilibrium. तो इक्विलिब्रियम के अबाउट में पॉलीएटॉमिक का जो होता है वैल्यूशन, तो ये होता है it's a periodic motion, periodic but not S H M. S H M तो नहीं होगा क्योंकि ये मल्टीपल एस एच एम का मिक्सचर होता है। पॉलीएटॉमिक बोल दिया ना तो मतलब कि एक से ज़्यादा मॉलिक्यूल है उसके अंदर में और जो वाइब्रेट कर रहे हैं। अगर सिंगल मॉलिक्यूल का वाइब्रेशन होता तो हम उसको एस एच एम में भी डाल देते, लेकिन ये बहुत सारे एस एच एम का मिक्सचर है, इसीलिए हमने वो पॉलीएटॉमिक गैस उसको क्या बोला है, पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल ही बोला है, और उसको वाइब्रेशन को पीरियोडिक तो बोला है लेकिन एस एच एम नहीं बोला हमने उसको, ठीक है, एस एच एम नहीं बोला है। तो देखो अभी हम देखते हैं कि हमारे पास में कौन-कौन से फॉर्म्स ऑफ मोशन है और एस एच एम तक हम कैसे पहुँचे हैं, ठीक है। तो देखो हमारे पास में है ट्रांसलेटरी मोशन। ट्रांसलेटरी मोशन क्या होता है, यानी कि एक बॉडी जो है अपने पूरे पार्टिकल के साथ में जो है वो लीनियर मोशन करती है, उसको ट्रांसलेटरी मोशन बोलते हैं। यानी पूरी बॉडी एक एक्सिस पर या दो एक्सिस पर आगे की तरफ चलती है, उसको ट्रांसलेटरी मोशन बोलते हैं। जैसे कि एक गन है और उसमें से बुलेट चलना, तो उसको भी ट्रांसलेटरी मोशन बोलते हैं। फुटबॉल वगैरह ये सब ट्रांसलेटरी मोशन में आता है, ठीक है। दूसरा होता है रोटेटरी मोशन, जिसके अंदर में रोटेट होते हैं फ़ैन के ब्लेड्स। लेकिन अगर आप देखेंगे ब्लेड की टिप अगर देखेंगे तो ब्लेड की जो टिप है वो कर रही है, यहाँ पे ब्लेड की जो टिप है ये, अ, मोशन कर रही है, कौन सा वाला, सर्कुलर मोशन, ठीक है, ये रोटेटरी मोशन है। अब आप देखिए ये रोटेटरी मोशन है, ये सब रोटेटरी मोशन है, रोटेशन हो रहा है इनके अंदर में फ़ैन का। लेकिन जो फ़ैन की ब्लेड की जो टिप होती है, फ़ैन की ब्लेड की जो टिप होती है वो सर्कुलर मोशन करती है, वो रोटेटरी मोशन नहीं कर रही होती है, ठीक है। अब हमारा पीरियोडिक मोशन में एक मोशन आता है हमारा प्लैनेट्स का, यानी कि प्लैनेट जो है वो अराउंड the सन घूम रहे हैं, तो ये सब क्या है, ये पीरियोडिक मोशन है, ठीक है। ये फिक्स्ड टाइम इंटरवल के साथ हो रहा है, इसलिए इसको पीरियोडिक मोशन बोला गया है। This is periodic motion. ये है हमारे पास में सीविंग मशीन और उसकी जो है तो नीडल जो कि कर रही है एक पीरियोडिक मोशन, ठीक है, ये भी पीरियोडिक मोशन है। और हमारा ये राइट साइड में होगा हमारे पास में कि ये क्रैंक शाफ्ट होता है, ये पिस्टन होता है, ठीक है ना, सिलेंडर के अंदर, सिलेंडर के अंदर में ये काम कर रहा होता है। तो इसकी जो रॉड होती है इसको क्रैंक शाफ्ट बोलते हैं, और सब जो ऊपर का सिलेंडर होता है, सिलेंडर अपने ब्लॉक के अंदर में ऑसिलेटरी मोशन करता है। तो ऑसिलेटरी मोशन मेनली क्या है, ऑसिलेटरी मोशन है इस तरह का मोशन। देखो आपने एक किसी एक ऑब्जेक्ट को ऐसे डिस्टर्ब किया और वो अपने मीन पोजीशन की तरफ ही ऑसिलेट करने लगा, अबाउट मीन पोजीशन उसको बोला जाता है। तो ऑसिलेटरी मोशन पीरियोडिक तो होते हैं, ठीक है, ऑसिलेटरी मोशन पीरियोडिक होना ज़रूरी है, but every periodic motion oscillation होना ज़रूरी नहीं है, है ना। ये पढ़ा था अपन ने, but every periodic motion need not to be oscillatory motion, क्योंकि सर्कुलर मोशन जो हो रहा था प्लैनेट्स का वो भी तो पीरियोडिक था, लेकिन वो ऑसिलेटरी नहीं था। अब ये देखो ये ऑसिलेटरी मोशन है आपके पास में, देखो यहाँ पर एक स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम है, ठीक है, और इसी तरह का स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम हम हर एपिसोड में पढ़ने वाले, तो आपको याद रहना चाहिए। देखो इस तरह से हमने उसको क्या किया, ये देखो मीन पोजीशन है और वो अपने मीन पोजीशन के अराउंड में क्या कर रहा है, मीन पोजीशन के अबाउट वो ऑसिलेट कर रहा है, ठीक है, ये इस तरह का ऑसिलेशन है उसका। और ये रिस्टोरिंग फोर्स है जो उसको वापस लेकर जाता है ऊपर, यहाँ पर रिस्टोरिंग फोर्स उसके ऊपर, ऊपर की तरफ, यहाँ पे ऊपर की तरफ रिस्टोरिंग फोर्स लग रहा है। तो हम देखेंगे कि this is restoring force, F is equals to minus of K X, ये लगता है, ठीक है, ऐसे लगा था। अब देखो ये वाला हो गया आपका ऑसिलेटरी मोशन, ये भी है लेकिन ये एंगुलर एस एच एम है, ठीक है, this is called angular S H M. इसके अंदर देखो एक फोर्स ये ग्रीन वाला हमेशा मीन पोजीशन की तरफ रहता है, वो ऑब्जेक्ट को मीन पोजीशन की तरफ लाने की कोशिश करता रहता है। तो इसको बोलते हैं हम कि टेंशन का फोर्स अलग होता है, नीचे लग रहा हो फोर्स उसका वेट होता है, लेकिन ये एफ जो है हमेशा मीन पोजीशन की तरफ एक्ट करके उसको अपनी तरफ लाने की कोशिश करता रहता है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं ऑसिलेटरी मोशन, ये हो जाएगा oscillatory motion. Simple harmonic motion जिसके अंदर में वेरी सिंपल मैथमेटिक्स यूज होता है उसको बोलते हैं सिंपल हार्मोनिक मोशन, ठीक है। अब जो समझो हमने ये दोनों एग्जाम्पल देखे तो ये, ये जो है आपका ये लीनियर एस एच एम है। देखो ये दोनों एग्जाम्पल को समझ लो, तो हम इसको लिख देंगे ये है लीनियर एस एच एम और ये है एंगुलर एस एच एम, ठीक है, ये एंगुलर एस एच एम और लीनियर एस एच एम है। देखो नेक्स्ट is, ये भी ऑसिलेटरी मोशन हुआ जिसके अंदर में एक जो है तो एक लड़का स्विंग में झूल रहा है। ये एग्जांपल भी मैं आपको लास्ट लेक्चर तक देते रहूँगा, बहुत सारी चीज़ें इसको ये यूज़ होने वाली है। ठीक है, इसका मोशन भी ऑसिलेटरी है, ये मीन पोजीशन है, यहाँ पे मीन पोजीशन ये बीच में है समझो, और इससे वो दोनों तरफ जाता है, एक्सट्रीम पर जाता है, पॉजिटिव एक्सट्रीम पर जाता है, नेगेटिव दोनों पर जाता है। ठीक है, अब इसको क्या हो रहा है, इसको हवा लगती रहती है, मीडियम का फोर्स लगता रहता है, इसलिए वो डैम्प हो जाता है और उसकी ऑसिलेशन रुक जाती है। बट अगर वो वैक्यूम में हो तो उसकी ऑसिलेशन कभी नहीं रुकेगी। ठीक है, तो इसको डैम्पिंग ऑसिलेशन इसलिए बोला गया क्योंकि मीडियम रेजिस्ट करता है मोशन ऑफ द बॉडी को, एयर रेजिस्टेंस, एयर ड्रैग, है ना, ऐसे होता है, या पानी में करेंगे तो पानी का ड्रैग लगेगा, इस तरह से। अभी देखो इसको बोलते हैं फोर्स्ड ऑसिलेशन। कोई फोर्स कर रहा है एवरी टाइम पीरियोडिकली आपको पीछे से कोई धक्का दे रहा है तो इसको बोलते हैं फोर्स्ड ऑसिलेशन। ये फ्री ऑसिलेशन नहीं होती है, ये फोर्स्ड होती है। अब तक इससे पहले जो चल रहा था वो फ्री थे, यानी कि एक बार धक्का देके छोड़ दो और वो ऑसिलेट होते रहते हैं, और इसमें हर बार धक्का देना पड़ता है, इसीलिए इसको फोर्स्ड ऑसिलेशन बोला जाता है। ठीक है, अब ये मोशन के आपको ये सारे टाइप्स अगर समझ में आए, समझो पीरियोडिक मोशन समझा आपको, एस एच एम समझा, तो ये एग्जाम्पल अगर समझे हैं तो देखो आप ज़रा, ये टाइम पीरियड है उसका। टाइम पीरियड क्या होगा, यहाँ से निकला और जाकर वापस आया। टाइम पीरियड शुरू से देखते हैं, देखो यहाँ से निकलेगा ओ से, या फिर ए से निकला बी पर गया और बी से वापस ए पर आया, ऐसा समझ लो बस, ए से बी, बी से ए वापस, तो इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, इसको टाइम पीरियड बोलते हैं। ठीक है, तो वो टाइम पीरियड के अंदर में एक एक टाइम बीतता जाएगा और उसके इधर चक्कर भी होते जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे आप उसको बताओगे यहाँ पे कितने उसके राउंड्स हो रहे हैं समझो। ठीक है, तो आपने देखा कि उसके छः राउंड हुए, सात राउंड हुए, और उसके बाद में क्या हुआ, टाइम पीरियड का formula time taken upon number of oscillation. उसने टाइम कितना लिया, तो अपन बोलेंगे ये इधर हम टाइम नोट कर रहे थे, देखो बीस सेकंड ये यहाँ पे ये हम टाइम नोट कर रहे थे, तो बीस सेकंड उसने टाइम लिया। ठीक है, और कितने राउंड हुए उसके, दस राउंड हुए, तो चलो यहाँ पे लिखते हैं अपन, time taken is T, time period is equals to time taken twenty second upon number of oscillation is ten, यानी कि एक ऑसिलेशन को दो सेकंड लगे उसको। एक ऑसिलेशन मतलब ए से ओ पर बी पर गया और बी से वापस ए पर आया, इसको एक ऑसिलेशन बोलते हैं हम। ठीक है, ऐसा हो जाएगा, तो टाइम पीरियड दो सेकंड का हो गया, यानी कि एक सेकंड में जो वाइब्रेशन होंगे फिर उसको क्या बोलेंगे, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन मोशन बोलेंगे। फ्रीक्वेंसी बोले तो क्या होता है, फ्रीक्वेंसी रेसिप्रोकल होता है टाइम पीरियड का, मतलब अगर टाइम पीरियड दो है तो वो एक सेकंड में कितने चक्कर पूरे कर सकता है, तो अपन बोलेंगे आधा चक्कर, इसीलिए फ्रीक्वेंसी हो जाएगी इसके अंदर में, यहाँ पर लिख देंगे हम frequency, frequency is equals to one upon T, यानी कि वन अपॉन टू सेकेंड्स। ठीक है, ऐसे हो जाएगा, one oscillation in two seconds ऐसा था, तो एक सेकंड में कितने ऑसिलेशन, आधा, ये देखो आधा ऑसिलेशन, समझे, ऐसा है वो।
तो frequency is equal to ten oscillation twenty second लगे। तो एक ऑसिलेशन को दो सेकंड लगे। तो हम ये निकाल सकते हैं कि number of oscillation upon time taken number of oscillation कितने हैं? दस। टाइम टेकन कितना है? बीस। यानी कि आधा हुआ ना, अभी तो लिखा था मैंने, आधा हुआ है। ठीक है, इसको बोलते हैं फ्रीक्वेंसी ओके हर्ट्ज के नाम पर उसका यूनिट देते हैं हम हेनरिक हर्ट्ज अब डिस्प्लेसमेंट क्या होगा देख लो ज़रा। डिस्प्लेसमेंट होता है कि ओ से आपने डिस्टर्ब करना है हमारे ऑब्जेक्ट को किसी भी तरफ़ में ए की तरफ़ या बी की तरफ़, उसको डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। ठीक है, कितना भी छोटा सा डिस्प्लेसमेंट होगा, ये मीन पोजीशन से आगे कितना भी जाएगा, उसको हम बोलेंगे डिस्प्लेसमेंट। उसके बाद में होता है एक्सट्रीम पोजीशन, ये ए और बी एक्सट्रीम पोजीशन होते हैं। देखो ए और बी क्या होता है, एक्सट्रीम पोजीशंस होती है। ए को नेगेटिव एक्सट्रीम बोला जाता है, ये नेगेटिव एक्सट्रीम है और ये पॉजिटिव एक्सट्रीम है। ठीक है, बस इतना फ़र्क होता है। उसके बाद में हम देखेंगे कि पॉजिटिव एक्सट्रीम पॉजिटिव बोला जाएगा, इधर वाली एक्सट्रीम को नेगेटिव बोला जाएगा। मीन पोजीशन तो मीन पोजीशन है, उसमें कोई टेंशन नहीं है। ठीक है, ये बहुत सारी चीज़ें आपको बाद में तो समझ में आएगी। ठीक है, ऑलरेडी। अब ये हमारा एक स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम है, देखो रिस्टोरिंग फोर्स उस पर कैसे काम करता है। ये रेड कलर का रिस्टोरिंग फोर्स है देखो, और restoring force always toward the mean position काम कर रहा है। ठीक है ना, सही बात है मैंने लिखा तो। तो ये टू एंड फ्रो मोशन है और इसके अंदर में हमेशा जो फोर्स लग रहा है वो मीन पोजीशन की तरफ होता है। इसको सिंपल हार्मोनिक मोशन बोलते हैं। ये ए जो है ये पॉजिटिव एक्सट्रीम पोजीशन है, ये नेगेटिव एक्सट्रीम पोजीशन है, और एक्स जो तो एक्स जो है तो डिस्प्लेसमेंट है, यानी कि हमारी मीन पोजीशन से डिस्प्लेसमेंट, उसको एक्स बोला जाता है। ठीक है, यह है सिंपल हार्मोनिक मोशन। अरे समझे, motion of a block, spring block system. ये सारी डिटेल मैं आपको पढ़ाऊंगा डिटेल में एकदम, इसका डेरिवेशन वगैरह सब चीज़ें होंगी उसके अंदर में। तो ये थे कुछ पॉइंट्स जो कि हम डिस्कस करना चाह रहे थे, ठीक है, हमारे लेक्चर में। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।